Aam Admi Party की मुश्किलें कम नहीं हो रही हैं। Kejriwal के लिए लगातार बुरी खबर आ रही है। आम आदमी पार्टी के नेताओं के खिलाफ ED और सीबीआई की कार्रवाई जारी है। भ्रष्टाचार के खिलाफ राजनीति करने वाली पार्टी के कई बड़े नेता सलाखों के पीछे जा चुके हैं और पार्टी के मुखिया Arvind Kejriwal भी ED की रडार पर हैं। वहीं दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी की झाड़ू धीरे धीरे सब छोड़कर जा रही है। जिस तरह से आम आदमी पार्टी के लोग छोड़कर जा रहे हैं, उसको देखकर तो ऐसा लगता है कि आम आदमी पार्टी के दिन पूरे हो गए हैं। आम आदमी पार्टी का एक तो संगठन नहीं है, जहां संगठन है वहां भी लोग उन्हें छोड़ते जा रहे हैं। लग रहा है कि Kejriwal की निजी राजनीतिक महत्वाकांक्षा की वजह से ऐसा हो रहा है। लग रहा है कि आम आदमी पार्टी में सिर्फ वही लोग रहेंगे जो Kejriwal के स्वामी भक्ति में लीन होंगे। दिल्ली और पंजाब में सरकार बनाने के बाद Kejriwal दूसरे राज्यों में पार्टी को मजबूत करने में लगे हैं, लेकिन पार्टी के क्षेत्रीय नेताओं को वो भरोसे में नहीं ले पा रहे कि उनकी पार्टी मजबूत हो रही है। ऐसे में पार्टी के नेता टाटा बाय बाय बोलकर Kejriwal का साथ छोड़ते नजर आ रहे हैं। इस बार किस नेता ने छोड़ दिया Kejriwal का साथ, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। लोकसभा चुनाव से पहले आम आदमी पार्टी को बड़ा झटका लगा है। हरियाणा से आम आदमी पार्टी के बड़े नेता रहे Nirmal Singh और Chitra Sarwara ने पार्टी छोड़ दी है। उन्होंने अपना इस्तीफा प्रदेश अध्यक्ष सुशील गुप्ता को भेजा है। इसमें निजी कारणों से पार्टी छोड़ने का हवाला दिया गया है। वहीं राजनीतिक गलियारों में चर्चा तेज है कि दोनों एक बार फिर कांग्रेस पार्टी का दामन थाम सकते हैं। आपको बता दें, Chitra Sarwara Nirmal Singh की बेटी हैं। चर्चा है कि 5 जनवरी को वरिष्ठ कांग्रेस नेता केसी वेणुगोपाल के समक्ष दोनों कांग्रेस का दामन थाम सकते हैं। हालांकि अभी किसी ने आधिकारिक रूप से कोई खुलासा नहीं किया है। अप्रैल 2022 में Nirmal Singh और उनकी बेटी Chitra Sarwara ने आम आदमी पार्टी ज्वाइन की थी। दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal ने इनका पार्टी में आने पर स्वागत किया था। Nirmal Singh ने अपनी हरियाणा डेमोक्रेटिक फ्रंट पार्टी का विलय भी आम आदमी पार्टी में कर दिया था। वहीं जगाधरी से आजाद चुनाव लड़ने वाले बेटे उदयवीर को भी Nirmal Singh ने आम आदमी पार्टी की सदस्यता दिलवाई थी। Chitra Sarwara आम आदमी पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष रही हैं। 4 नवंबर 2020 को Nirmal Singh ने अपनी राजनीतिक पार्टी का गठन कर 43 साल बाद कांग्रेस को विधिवत रूप से अलविदा कह दिया था। Nirmal Singh 4 बार विधायक और 2 बार पूर्व मंत्री रह चुके हैं। उत्तर हरियाणा के कई मुद्दों को लेकर Nirmal Singh लंबे समय से संघर्षरत रहे हैं। भूपेंद्र सिंह हुड्डा के करीबी होने का बड़ा फायदा उन्हें तब मिला जब लोकसभा चुनाव 2019 में हुड्डा उन्हें कुरुक्षेत्र लोकसभा सीट से टिकट दिलवाने में कामयाब रहे, मगर Modi लहर के चलते निर्मल लोकसभा चुनाव हार गए थे। वहीं Nirmal Singh ने अंबाला कैंट सीट से गृह मंत्री अनिल विज के खिलाफ अपनी बेटी Chitra Sarwara को चुनावी मैदान में उतारने की मांग कांग्रेस हाईकमान से की थी। भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने भी चित्रा को टिकट दिलवाने की खूब कोशिशें की, मगर अंबाला लोकसभा सीट की सभी 9 विधानसभा सीटों के टिकट वितरण में कुमारी शैलजा की चली और चित्रा को टिकट नहीं मिला। इस बात से नाराज होकर Nirmal Singh अंबाला शहर और बेटी चित्रा को अंबाला कैंट सीट पर आजाद उम्मीदवार के रूप में उतार चुके थे। पिता पुत्री की इस बगावत का नतीजा ये रहा कि दोनों ही सीटों पर कांग्रेस को हार का मुंह देखना पड़ा।
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।